हे गाइस, आ गया हूं और एक मजेदार वीडियो के साथ। आज इस वीडियो में moto g64 के साथ realme p1 का डिटेल कंपैरिजन करूंगा और मैं आप लोगों को बताऊंगा दोनों फोन में से कौन सा फोन बेस्ट है, कौन सा फोन आप लोगों को परचेस करना चाहिए। देखिए, दोनों ही फोन हाल ही में लॉन्च हुआ है और दोनों फोन का जो प्राइस है बहुत ही सिमिलर। realme p1 में दो वेरिएंट मिलता है, एक six G B one twenty eight G B sixteen thousand rupees में और एक eight G B two fifty six G B nineteen thousand rupees में मिलता है। moto g64 का भी दो वेरिएंट है, एक eight G B one twenty eight G B fifteen thousand rupees में मिलता है और एक twelve G B two fifty six G B seventeen thousand rupees में मिलता है। सबसे पहले दोनों फोन का डिजाइन देखिए, डिजाइन बिल्कुल अलग अलग है। बहुत सारे लोगों को रियलमी का डिजाइन पसंद आएगा, बहुत सारे लोगों को मोटोरोला का डिजाइन पसंद आएगा। दोनों फोन में ही बैक साइड की तरफ टेक्सचर फिनिश जैसा दिया है, हाथों का निशान क्रैचेस वगैरह उतना ज्यादा मुझे तो नोटिस नहीं हुआ। कैमरा मॉड्यूल देखिए, रियलमी के हर एक फोन में अभी यही कैमरा मॉड्यूल दिया जा रहा है और ऑब्वियसली मोटो हर एक फोन में सेम कैमरा मॉड्यूल यूज करता है। मैं और एक बार रिपीट कर रहा हूँ, डिजाइन अपना अपना ओपिनियन है, लेकिन दोनों फोन में से मोटो का फोन स्लाइटली मोटा है। ऑब्वियसली यहाँ पे सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी है। हैंड ग्रिप के बारे में बात करूं, मोटोरोला स्लाइटली कंफर्टेबल मेरे को लगा है, लेकिन मोटोरोला थोड़ा सा हेवी भी है, 197 ग्राम के आसपास है। उसी जगह में रियलमी 188 ग्राम के आसपास है, थोड़ा सा लाइट वेट है रियलमी। रियलमी के फोन में ना I P fifty four का रेटिंग है और ऐसा कोई रेटिंग मोटो के फोन में नहीं है। दोनों ही फोन में three point five M M jack का ऑप्शन मिलता है और दोनों ही फोन में हाइब्रिड सिम स्लॉट है। दोनों ही फोन में डुअल स्पीकर है। देखिए, रियलमी का स्पीकर ज्यादा लाउड है, लेकिन मोटोरोला का जो स्पीकर वो हेवी बेस के साथ आता है और मोटोरोला के फोन में डॉल्बी एटमॉस का ऑप्शन भी दिया है, तो ऑब्वियसली साउंड क्वालिटी में बेटर मिलेगा मोटोरोला। लेकिन अगर आप लोगों को लाउड साउंड पसंद है, ऑब्वियसली रियलमी आप लोगों को बेटर लगेगा। रियलमी के फोन में 6.67 इंच का full HD plus AMOLED display है और उसी जगह में मोटोरोला के फोन में 6.5 इंच का full HD plus IPS LCD display मिलता है। दोनों ही फोन को काफी टाइम तक मैंने यूज किया हूं और बहुत सारे मूवी वगैरह भी दोनों ही फोन में देखा हूं। ऑब्वियसली दोस्तों बेटर वीडियो देखने का एक्सपीरियंस रियलमी के फोन में ही मिलेगा एमोलेड डिस्प्ले के वजह से। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मोटोरोला का डिस्प्ले बेकार है, मोटोरोला का डिस्प्ले अच्छा है, लेकिन मोटोरोला से बेटर है रियलमी का डिस्प्ले। दोनों ही फोन को काफी टाइम तक मैं आउटडोर में भी यूज किया हूं। रियलमी का ब्राइटनेस बहुत ज्यादा है, मोटोरोला को भी आउटडोर में काफी अच्छी तरीके से यूज कर पाओगे, विजिबल रहता है इसका डिस्प्ले, लेकिन ज्यादा ब्राइट है रियलमी का फोन। इवन दोनों ही फोन में आप लोग 4K HDR content YouTube में देख पाओगे और मैं 4K करके देखा हूं दोस्तों, बिना लैग के दोनों ही फोन स्मूथली चला देता है कोई भी 4K HDR video. Realme के फोन में ना MediaTek Dimensity 7050 processor है, जबकि मोटोरोला के फोन में MediaTek Dimensity 5 प्रोसेसर है। मोटोरोला का अंतुतु स्कोर four lakh twenty six thousand के आसपास और मोटोरोला से वन लाख ज्यादा है रियलमी का अंतुतु स्कोर five lakh thirty six thousand इसका अंतुतु स्कोर है। इवन दोस्तों दोनों ही फोन में मैंने सीपीयू थ्रॉटलिंग को भी रन किया था। रियलमी के फोन में शुरू के 25 या 30 सेकंड के आसपास बहुत ज्यादा डाउन चला गया था, लेकिन उसके बाद स्टेबल इसका सीपीयू थ्रॉटलिंग था। लेकिन मोटोरोला के फोन में मिडिल में लगभग 4-5 मिनट तक ग्राफ नीचे आ गया था दोस्तों। तो ऑब्वियसली दोस्तों थोड़ा सा थ्रॉटल इशू है मोटोरोला के फोन में, लेकिन रियलमी के फोन में आप लोगों को दो साल तक सॉफ्टवेयर अपडेट मिलेगा और जबकि मोटोरोला के फोन में एक साल तक सॉफ्टवेयर अपडेट मिलेगा। ऑब्वियसली दोस्तों रियलमी के फोन में वन ईयर ज्यादा आपको एंड्रॉइड वर्जन देखने को मिलेगा। रियलमी के फोन में रियलमी यूआई रन करता है और मोटोरोला के फोन में स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। देखिए जब आप लोग ऐप ड्रॉयर में जाओगे दोनों ही फोन में ना मोटोरोला का जो इंटरफेस है वो क्लीन लगेगा। रियलमी के फोन में बहुत ज्यादा बेकार प्री इंस्टॉल एप्लीकेशन मिल जाएगा, उनमें से हॉट एप्स, हॉट गेम्स वगैरह देखने को मिल जाएगा। हालांकि वो सब कुछ को आप डिसेबल कर सकते हो, लेकिन दोस्तों अगर आप लोग डिसेबल नहीं करते हो आपको नोटिफिकेशन भेजकर बहुत परेशान करेगा। और जो सारे बेकार एप्लीकेशन रियलमी के फोन में मिलता है ना, मैं कहूंगा अनइंस्टॉल कर दिया करो। जब आप लोग न्यू फोन सेटअप करने जाओगे रियलमी के फोन में तो बहुत सारे एप्लीकेशन सजेशन भी करेगा, तो वो सारे एप्लीकेशन कभी भी इंस्टॉल मत करना दोस्तों, वरना बेकार में रैम खाएगा, इंटरनेट यूज करेगा, बैकग्राउंड यूज करेगा, उससे अच्छा है स्किप कर दो। जब आप लोग मोटोरोला के फोन सेटअप कर रहे हो वहां पे पुश नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन आएगा, उसको डिसेबल कर देना दोस्तों। जब आप लोग डिसेबल करोगे तभी बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा, वरना यहाँ पे भी बेकार में नोटिफिकेशन भेजेगा। रियलमी के फोन में स्मूथ एक्सट्रीम सेटिंग करके आप लोग bgmi खेल सकते हो, उसी जगह में मोटोरोला के फोन में स्मूथ एंड अल्ट्रा करके ही bgmi खेल सकते हो। मोटोरोला का जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वो बहुत ही बुरा है दोस्तों, अटक अटक के चलता है। ऐसा लगता है दोस्तों दस या नौ हजार के आसपास के फोन में bgmi खेल रहे हो। इतना ही नहीं दोस्तों, मैं जब एपीएस मीटर लगाया था बहुत ज्यादा एपीएस भी गिर गया था मोटोरोला के फोन में, ये मैंने खुद नोटिस किया हूं। और मोटोरोला का फोन ना स्लाइटली हीट अप होता है लॉन्ग टाइम तक गेम खेलने के बाद, ये लोगों के आसपास दोस्तों लगभग डेढ़ घंटे या दो घंटे के पार जब आप लोग bgmi खेलोगे तब थोड़ा सा हीट अप करता है लोगों के आसपास मोटोरोला का फोन। रियलमी के फोन में भी मैंने भरपूर bgmi खेला हूं। देखिए रियलमी के फोन में भी लैग, जिटर, फ्रेम ड्रॉप वगैरह मिल जाएगा bgmi के अंदर। लॉन्ग टाइम के बारे में मैं बात कर रहा हूं, जब आप लोग दो घंटा ढाई घंटे तक bgmi खेल रहे हो। लेकिन दोस्तों मोटोरोला से बेटर गेमिंग एक्सपीरियंस रियलमी के फोन में मिलेगा। ऑब्वियसली दोस्तों यहाँ पे 60 एफपीएस है और 60 एफपीएस करके मैंने खेला था, 55, कभी कभार 50 भी आ गया था, लेकिन मोटोरोला से तो ज्यादा एफपीएस मिल रहा है ना दोस्तों। इसीलिए मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा दोस्तों मोटोरोला से बेटर गेमिंग एक्सपीरियंस रियलमी के फोन में मिलता है। रियलमी के फोन में ना यूएफएस 3.1 स्टोरेज टाइप भी दिया गया है, मोटोरोला के फोन में यूएफएस 2.2 स्टोरेज टाइप है और दोनों ही फोन में LPDDR4X RAM मिलता है। तो जो यूजर एक्सपीरियंस है वो आप लोगों को रियलमी के फोन में स्लाइटली बेटर मिलेगा। नॉर्मल यूजेस में दोनों ही फोन में मुझे कुछ भी दिक्कत दिखाई नहीं दिया दोस्तों। एक साथ ना मैं एप्लीकेशन ओपन करके टेस्ट कर रहा था कि कौन सा फोन फास्ट है, मैंने देखा दोस्तों एक साथ ओपन करने के बाद भी मोटोरोला तुरंत ही एप्लीकेशन को ओपन कर दे रहा था, जबकि रियलमी एनिमेशन वगैरह लेकर आ रहा था, थोड़ा सा लेट कर रहा था कभी कभार। तो ऑब्वियसली दोस्तों मोटो मुझे स्लाइटली फास्ट लगा है normal day to life uses में, लेकिन गेमिंग में रियलमी ऑब्वियसली फास्ट है। रियलमी के फोन में 5000 mAh का बैटरी मिलता है और मोटोरोला के फोन में 6000 mAh का बैटरी मिलता है। देखिए मोटो का जो नॉर्मल यूजेस बैकअप है वो लगभग डेढ़ दिन दे देता है, लेकिन रियलमी दोस्तों एक दिन के आसपास निकलता है। और उनमें से दोस्तों अगर आप लोग हेवी यूज करते हो, स्क्रीन ऑन टाइम यूज करते हो, वहां पे मोटोरोला साढ़े सात आठ घंटे के आसपास चल जाता है, जबकि दोस्तों रियलमी साढ़े चार पांच इसके अंदर ही रहता है। पांच तो क्रॉस नहीं कर पाता है, कभी भी नहीं कर पाया है। मैं कई बार टेस्ट कर चुका हूं, फिर भी पांच घंटे तो क्रॉस नहीं कर पाया है। तो अभी असली बैटरी के मामले में मोटोरोला थोड़ा सा विनर रह जाता है और बैटरी के वजह से फोन थोड़ा सा हेवी भी बन जाता है। रियलमी के फोन में ना 45 वाट का फास्ट चार्जिंग एडाप्टर है, तो एक घंटे के अंदर फुल चार्ज हो जाता है रियलमी, जबकि दोस्तों मोटोरोला फुल चार्ज होने के लिए ये टाइम लगता है वन आवर्स ट्वेंटी मिनट या ट्वेंटी फाइव मिनट, क्योंकि यहाँ पे थर्टी वाट का चार्जर दिया है। मोटोरोला के फोन में साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर है, काफी फास्ट है, और उसी जगह में रियलमी के फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, ये भी बहुत फास्ट है। देखिए मोटोरोला का जो फिंगरप्रिंट सेंसर है ना, वो मुझे थोड़ा सा ऑड लगता है क्योंकि थोड़ा सा ऊपर दिया गया है, पहले पहले थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग सकता है, और वॉल्यूम अप डाउन बटन उससे भी ज्यादा ऊपर है। अब चलो कैमरा के बारे में बात करते हैं। रियलमी के फोन में बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप है, 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर, 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। रियलमी के फोन में रियर कैमरा से फुल एचडी 60 एफपीएस और फुल एचडी 30 एफपीएस करके वीडियो रिकॉर्डिंग कर पाओगे। सेल्फी में फुल एचडी 30 एफपीएस तक ही है। मोटो के फोन में फुल एचडी 30 एफपीएस रियर या सेल्फी दोनों में ही। मोटो के फोन में बैक साइड की तरफ डुअल कैमरा सेटअप है, 50 प्लस 8 मेगापिक्सल का, 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड और मैक्रो सेंसर एक साथ दिया है। 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है। दोनों ही फोन से अलग अलग सिचुएशन में बहुत सारी इमेजेस वगैरह क्लिक किया हूं। सबसे पहले डायनामिक रेंज चेक कर लीजिए। देखिए डायनामिक रेंज में स्लाइटली मुझे बेटर रियलमी ही लगा है दोस्तों। कुछ कुछ जगह में रियलमी बेटर सैंपल खींचता है, मोटो स्लाइटली डार्क टोन लेकर आ जाता है कुछ कुछ जगह में। तो डायनामिक रेंज में ऑब्वियसली रियलमी मुझे बेटर लगा है। कलर टोन में भी मुझे स्लाइटली लगता है कि मोटोरोला स्लाइटली कलर को बूस्ट कर दे रहा है कभी कभार, मेरे को ये पर्सनली महसूस हुआ है। साइड बाय साइड दोनों ही पिक्चर यहाँ पे देख लीजिए, जो क्लोज टू नेचुरल है वो मुझे लगता है कि रियलमी स्लाइटली बेटर है कुछ कुछ जगह में। सेल्फी कैमरा की तरफ देखोगे, देखिए यहाँ पे आप लोगों को मोटोरोला स्लाइटली बेटर लगेगा क्योंकि मोटोरोला के फोन में डिटेलिंग बेटर है सेल्फी कैमरा में। अगर आप मेरे टी शर्ट की तरफ देखोगे तो जो टी शर्ट का ओरिजिनल कलर है ना वो मोटो के फोन में ही दिखाई दे रहा है, जबकि दोस्तों रियलमी का फोन स्लाइटली वॉश आउट कर दिया है और सेल्फी कैमरा में बैकग्राउंड में जो स्काई वगैरह है उसको भी अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है मोटोरोला का ही फोन। तो ऑब्वियसली दोस्तों सेल्फी कैमरा का जो नॉर्मल सैंपल है मोटोरोला बेटर खींचता है। इवन पोर्ट्रेट सैंपल देखिए, यहाँ पे भी दोस्तों मोटोरोला के फोन का जो पिक्चर है वो स्लाइटली बेटर लगेगा। यहाँ पे भी दोस्तों मेरे शर्ट का कलर मोटोरोला के फोन में ही ओरिजिनल दिखाई दे रहा है। इवन दोस्तों डिटेलिंग के पास देखिए रियलमी तो स्लाइटली ब्यूटी भी कर देता है पोर्ट्रेट मोड के अंदर। ऑब्वियसली दोस्तों नॉर्मल हो या पोर्ट्रेट हो दोनों में ही दोस्तों मोटोरोला काफी अच्छा मुझे लगा है। रियर कैमरा का सैंपल देखिए पोर्ट्रेट मोड में ऑब्वियसली दोस्तों मोटो के फोन में ही आपको बेटर सैंपल मिलेगा। रियलमी का जो पिक्चर है मेरे फेस के तरफ देखोगे स्लाइटली रेड टोन डाल दिया है, जबकि क्लोज टू नेचुरल रखने का कोशिश करता है मोटोरोला। इवन मेरे टी शर्ट की तरफ देखिए, रियलमी का पिक्चर स्लाइटली मेरे शर्ट का जो कलर है उसको बूस्ट कर दिया है। ऑब्वियसली दोस्तों प्रोटेक्ट मोड में मुझे मोटोरोला का पिक्चर अच्छा लगा। इवन नॉर्मल सैंपल में देखोगे यहाँ पे भी मोटोरोला का जो पिक्चर है वो मुझे स्लाइटली बेटर ही लगा है। रियलमी में देखोगे मेरे शर्ट का कलर बहुत ज्यादा बूस्ट कर दिया है, इतना बूस्ट पिक्चर नहीं चाहिए था। मोटो के फोन में ना आप लोग माइक्रो सैंपल भी खींच सकते हो जो कि रियलमी के फोन में नहीं है। माइक्रो सैंपल थोड़ा बहुत आ जाता है, दिया तो है मोटोरोला के फोन में, जो रियलमी के फोन में नहीं मिलता है। दोनों ही फोन से फुल एचडी थर्टी एफपीएस करके वीडियो निकाला हूं, आप लोग यहाँ पे चेक कर लीजिए रियर कैमरा से, बताना कमेंट बॉक्स में क्वालिटी कैसा है। इवन सेल्फी कैमरा से भी मैंने एक फुटेज निकाला था, यहाँ पे भी कंपेयर करके आप लोग चेक कर लीजिए किसका सेल्फी में वीडियो सैंपल आप लोगों को बेटर लगा। अब चलो बात करते हैं दोनों फोन में से कौन सा फोन बेस्ट है, कौन सा फोन आप लोगों को परचेस करना चाहिए। देखिए दोस्त, अगर आप लोग ज्यादा कंटेंट कंज्यूम करते हो, थोड़ा बहुत गेम खेल लेते हो, ऑब्वियसली रियलमी के पास देखिए। लेकिन अगर आप लोग कंटेंट उतना ज्यादा कंज्यूम नहीं करते हो, कैमरा आप लोग ज्यादा प्रेफर करते हो, बैटरी लाइफ लंबा होना चाहिए, एक स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस होना चाहिए, क्लीन यूआई हो, कोई भी एड वगैरह ना आए, तो ऑब्वियसली दोस्तों मैं कहूंगा एक बार मोटोरोला के पास देखना, ये वैल्यू फॉर मनी मुझे लगता है दोस्तों। बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोनों फोन में से कौन सा फोन आप लोगों को बेटर लगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।